पाकस्तान में चीनी नागरिकों को सतर्क रहने के सलाह देने के कुछ दिनों बाद ही चीन्स ने तकनी की मुद्दों को हवाला देकर पाकस्तान में अपने दुतावास के वाड़िज्य दुतावास को आस्थाइरोग से बंद कर दिया है चीनी दुतावास ने अपनी वैबसाइट पर जारी सोचना में कहा है कि तकनी की मुद्दों के कारड़ चीनी दुतावास का वाड़िज्य खंड 13 फरवरी 2023 से अगली सोचना तक आस्थाइरोग से बंद रहेगा इसके करड़ अब पाकस्ताणियों को चीन की नियमित वीजा सुबधा नहीं मिल पाएगी लेकिन 34 सिर्फ इतना ही नहीं है कंगाली और महंगाई से बाहर निकल पाना पाकस्ताण के लिए दिनों दिन मुश्किल होता जा रहा है रटिंग अजनसी मोडीज ने पाक केलगी आगे और बुरे दिनों की चेतावनी दी है शनिवार को नोटेस जारी कर चिनी विदेश मंत्राले की काउंसल विभाग ने अपने नागरी को चेतावनी दी है कि पाकस्तान में उनकी सुरक्षा केलगी बहुत बड़ा खत्रा हो स कि वे पाकस्तानियों और विदेशी नागरीकों को पूरी सुरक्षा मुहया कराएंगे पाकस्तान इन दिनों आतंकबाद के साथ भेंकर आर्थिक तंगी से जूज रहा है दिवालिया होने के कगार पर खड़ा पाकस्तान आई एमेफ से 1.1 बिलियन डॉलर कर्ज की रुकी तो है कंगाली के कगार पर पहुंचे चुके पाकस्तान को अगर आई एमेफ से मदद नहीं मिली तो देश में वोखवरी के हालात बन सकते हैं